फेडशिल पापे कुठे नरकात जाशिल ईश्वरा बग तुझा नावे जगाने सोड़ ले लेया या मुली दीवारे खास में आप सभी शेयरो अदब के चाहने वालों का बहुत बहुत हस्तेकबाल, स्वागत, संदीद गुप्ते का प्यार भरा आदा मराठी गजल रसिकाना सप्रेम नमस्कार देहाचा व्यापार हवा तर सोक करावा लगन वगेरे पढ़ वाटांचा सोस नसावा तो मित्रानों आज अपन मराठी गजल कारा शिल्पा देश्पांडे यहांची दरजेदार आणी उतकुर्ष्ट मराठी शायरी या विश्यावर वल्णार होत तो दोस्तों मराठी शायरी का एपिसोड होने की वज़े से गुफ्तकु का सिल्सिला जो है वो दोनों जबानों में कायम रठेंगे याने मराठी में भी और हिंदुस्तानी जबान में भी ताकि हिंदी उर्दु वालों को भी मराठी गजल का हुस्न उसकी ताकत का पता चल सके तो सबसे पहले शायरा के बारे में मुख्तसर मालूमात और उसके बारे उनके कुछ बुलंद और बहतरी अशार शिल्पा दिश्मांडे का तालुक मुंबई शहर से हैं उनकी मौझूदा रहाइश निउ मुंबई की है शिल्पा दिश्मांडे ने जेजे स्कूल आफ अर्किटेक्चर में ताली भासिल किया है जी निउस लिमिटेड मराठी जी निउस लिमिटेड में सीनियर प्रोडूसर की हैसियस से शिल्पा काम कर चुकी है जी चोवीस तास और टीवी नाइन में प्रोडूसर और एंकर की हैसियस से भी काम कर चुकी है नमस्कार जी मराठी में बतोरे एंकर उन्होंने काम किया है बतोरे जर्नेलिस्ट शिल्पा दिश्मांडे काम कर चुकी है शिल्पा दिश्पंडे marathon runner भी है एक काम्याब marathon runner भी रह चुकी है और इन दिनों वो Amazon Home India में content editor की हैसी हैसे काम कर रही है तो ये था उनका कुछ professional data अब उनकी गजल की बात करते हैं तो शिल्पा दिश्पंडे कई एक लंबे अर्से से मराठी गजले कह रही है उन्होंने दरसल तादार देखी जाए तो उन्होंने बहुत कम शियर कहे हैं बहुत ज्यादा शियर नहीं कहे हैं फिर भी जो शियर कहे हैं वो दमदार कहे हैं और बहुत ही सबरदस्त और ताकतवार शियर हैं उनके दोस्तों जो मेरी नजर में शिल्पा देश्माइंडे की शायरी की दो खुबिया हैं, उनकी शायरी की पहली खुबी मेरे नजर में यह है कि उनकी शायरी फैमिनिजम की एक बुलंद आवाज है, लेकिन उनकी शायरी में जो फैमिनिजम नजर आता है, वो किसी अबला नारी की आवाज नहीं है, ना तो किसी अवला नारीक की आवाज है, और नहीं जंडा उठाकर चलने वारा कोई आंदोलन नजर आता है उनकी शायरी जो है, वो समाज में स्त्री जीवन का एक हकीकी मनजर पेश करती हुई नजर आती है ये उनकी शायरी का फेमिनिजम है जो बड़ा ही दंदार है बहुत ही बोल्ड है बहुत ही ब्लंट है और जो एक्यूरेट है जो आज समाज की जो दशा है उस पर उनम बहुत एक्यूरेटली बात की है तो ये उनकी पहली खूबी है शायरी की और इसी तालुक से में ये कहूं कि शायरी से मेल खता हुआ नजर आता है आप भी से महसूस करेंगे मैं शेयर बढ़ूंगा तब और उनकी शायरी की दूसरी खुबी यह है कि एक गजब की मनजर कशी उनकी शायरी में नजर आती है जो मुझे लगता है कि मुहम्मद अलवी और वशीर बदर सहाब की शायरी की याद दिला देते हैं उनके शिर्पादेश मेंडे के मराठी शेयर तो यह मनजर भी आप देखेंगे उनकी शायरी में मैं आपके सामने शायरी पेश करूँगा तो बहुत जल्द हम उनकी कुछ चुरिंद अशायरी पर कुछ चुरिंद अशायर को दिला डालते हैं तो मित्राणों अपन सुर्वात करूए फैमिनिजम वर निर्भीड पने भाष्य करना रहे बुलंद शेयर शिर्पा पुरुष्प्रधान समाजाने नाकार लेलया कही विवश मुलिंची व्यथा मानता न दिस्ताथ ते शेयर भगा हास्य वाटे चंद्र भागा चेहर यावर पंधरी रोज बाजा रात तरी ही मांड लेलया या मुली अनि शेवटी थेट इश्वरालाच एक जड़डीत प्रश्ण विचारता त्षिल्पा तो शेर भगा फेड़ शिल पापे कुथे नरकात जाशिल इश्वरा फेड़ शिल पापे कुथे नरकात जाशिल इश्वरा बग तुझा नावे जगाने सोड़ लेलया या मुली विनापत्य स्त्री चे दुख मांटाना शिल्पा विश्पान्डे मांटा है तेच्चा हार शेर भगा मातरत वाला वंचित होने जाना ठाउक मातरत वाला वंचित होने जाना ठाउ ते मातीला वांज कधी संभोधत नाहीं मित्राणों चारित राचा प्रश्णावर स्त्री पुरुषाना जोगताना समाजा चा दृष्टी कोनातली असमानता शिल्पा अशा प्रकारे दाखों देतात तो शेर बगा सीता देते अगनी परिक्षा त्यांचा तरी ही राघाव शास्वत त्यांचा तरी ही राघाव शास्वत कि मी जसा मतला कि एक हकीकी मनजर कि वहां वस्तो श्तिती समाजाची शिल्पा चिशारी में अपर दुश्णा थे आता हे दोन शेर बगार परत फेमिनिजम और भाष्ट्रक्रावा देहाचा वेवार हवा तर सोख करावा लगन बगेरे पलवाटांचा सोस नसावा अणि हाए एक कॉन्फिरेंट अणि प्रोग्रेसिव शेर बगार स्वतावरी विश्वास ठेवने सोपे नस्ते मनुन सोईचा देवाचा हाथ धरावा पत्रा नू टीक्ष्ट वासनां चा ससे मिरयाचे चित्रन शिलपा तेंचा एका शेरह अछा प्रकारे करता तो शेर वहा है भिंत आहेत आपले कपड़े भिंत आहेत आपले कपड़े पाहते आरपार आहे जब सामाजिक विशमता है एक मानसिकता है तलया दो नोरित किती सुंदर रित्या मांड़ा है दोस्तों घजल में रदीफ काफिया बहर अलामत ये उसके कुछ टेकनिकल घटक होते हैं घजल के लेकिन इसके अलावा भी कुछ घटक ऐसे होते हैं घजल में जिसकी वज़े से घजल में असल घजलियत ये असल शेयरियत पैदा होती है वैसे इसी बहुत सारे बात ही हैं जिसमें एक बात जिसे मैंने शुरू में जिकर किया है कि एक घटक ऐसा होता है जो चुपा घटक जीसे कहते हैं वह है मन्ज़र कशी उस मनजरकशी की वज़े से घजल में शेयर में गजब का एसर पैदा होता है घजब की शेयरियत पेदा होती है तो ये रोशन पहलु शेल्पा की शायरी में नजर आता है तो ये भी उनके शायरी की खासियत है कि चल्वाते चाहिए या मन्जर कशिवा इस नंजर कशिवा सतान वास्ताने अनेकड़ जशा मी सुर्वातिला वोलों कि दूण दिग्गष शायर महम्माद अल्वी, बशीर बडर्यां चाहिए भासो तो या मन्जर कशिवा सतानी इमेजरीया नुशंगानी या नुशंगान सब्सक्राइब सेल्ट कि एक अगणी वेगली रधीफ है है शेर बैצ यह एक अगड़ी पешь वापन इमन्सरा में पहिए रिचन गेले जिश्टी बगा है एक दा वित चोरूल में cans प्ष एक दा सोरूल में बंसे है नेस्ट आए कसा अंधार खिड़की न이스 खिड़किला रदीक फरुन के सुंदर जशल चे शेल के लिए, एकदार- चौरूनवी बघणार आहे, नेसते आहे कसा अंधार खिड़की। या इत्वन वाकून भगते फार खिड़की बस मधुन दिस्ते उठून ती साण पड़की एक आहे तीत हिर्वीगार खिड़की एक आहे तीत हिर्वीगार खिड़की एक आ गजल चे शिल्पा चे तीन शेर में तुमझे साधर करते बगार त्यात परत एक तुवाला मंजर कशिया है नाविन ने पून शब्द प्रयोग देखिल तुवाल देशनी कधी नभाला पाई लागला होता पुर्वी कधी जुला डोक्यात बांधला होता पुर्वी अजून कच्ची वच्ची दिस्ते छवी यशाची आशे चा पालना लामला होता पुर्वी आशे चा पालना टेक नाविन न पून शब्द प्रयोग देखिल लाला शिल्पा चे शाहरी मदे दिसुने तो जो निश्चितस मराथी शाहरी ला मराथी बसला सम्रुद्ध करणा रहे आणि हाँ एक शेर बगा एक कलेवर कालोखाचे वर्ती आले मंजर कशी बगा एक कलेवर कालोखाचे वर्ती आले एक दिवा डोहात टाकला होता पुर्वी आणि एपी सोड़ चा शिल्पा देश्पाण देयांचे हे दोन शेर तुमचे सम्रुद्ध पेश करतो शमा वगेरे बागे मद्धे लावा आता मुशाय र्यातुन भवदेत उठावाता मुशाय र्यातुन भवदेत उठावाता पोटा पानया साथी आहे शहर इथे कविते पुर्ता उरला हे गावाता कविते पुर्ता उरला हे गावता कर्मित्रानों है उकते शिल्पा देश्पांडे यांचे का ही निवड़क शेयर जिमी तुम्चे समौर पेश के ले तो दोस्तों मुझे उम्मीद है शिल्पा देश्पांडे माराठी के जलकारा इनके कुछ चुरिंदा शेयर जो मैंने आपके सामने हाजिर किये आपको जरूर पसंद आए होंगे तो अगली बरतबा किसी और शायर का कलाम लेकर मैं आपके सामने फिर हाजिर होता हूँ तो चंप अपके सामने हैं आपके सामने मारा इनके सामने आपके सामने आपके सामने हैं dual